पूर्व मंत्री प्रमोजयन भाया ने भी मतदान किया एक दुलहन भी ने कहा कि पहले वोट डालने आए तो कहीं जगह पर ठारा बर्ष के यूवक एवम यूवतियों ने भी पहले वोट डालकर खुशी जाहिर की तो चौमेला में एक व्यक्तिर रावन और की पशाक पहन कर वोट डालने आया तो पहले तीन के बाद ह सत्यद्सक्राइब और कर दूंदान के थि heaven and ओर-फवर Alors कि आई ऑने वोट डाला है कियाना मैं आपका समाएर खान कैसा लग रहा है पहला वोट डाल कि अपर्विवार्ड के में और सब्सक्राइब तो चैन मैं यह झारी है और ओवरॉल डेवल्मेंट अच्छा होना चाहिए हमारी का, एजुकेशन पर ध्यान दे, यहां के एजुकेशन सिस्टम पर ध्यान दे, क्योंकि वह उस पर ज़रूरत है वहां, इहां का एजुकेशन सिस्टम इतना अच्छा नहीं है, गवर्मेंट स्कूल के हालत बुरी है, जाहिए है और गवर्मेंट होस्पिटल भी ही हां पर सफाई का बिल्कुल ध्यानी रखते, काफी ताई प्रॉब्लम्स है वहां पर भी, तो भी डेवल्म होने चाहिए है, और अवरॉल डेवल्मेंट होना चाहिए है, कंटी का, महिलाओं के लिए के चाहते हैं, इंप्लाइमेंट होना चाहिए, महिला रक्षण के लिए क्या कहेंगे, मितुतर रिजर्वेशन किसी के लिए नहीं पसंद है, ठीक, कितने साल की उमर है आपकी, 86, 86 साल की उमर है तो आपको होम वोटिंग नहीं करना आया गया, आपके भी हलो अगया, अच्छा, आपने हो वोटोपोई कर दे, हम क्या करें, यह लोग वालों से बताया था और उनने बुला ही नहीं कुछ करा ही नहीं, शगल ही नहीं दिये कि भी है, अच्छे अच्छे, कौन से वार्ड में रहते हैं आप, भाग संके क्या है, 27 साई, वार्ड नमर 32 है, वार्ड नमर 32 में है आप, कैसा लग रहा है, वोट दे करके आपको, क्या चाहते हैं आने वाली सरकार से, सरकार से क्या चाहते हैं, सरकार तो अच्छा काम करें तो करें, पैदे हमारी पर संदरा ढ़े टी ती नहीं कि अने वाली सरकार से क्या चाहित है तर्फ जो पूरी करें कि इस राप ओड करना है क्या सभाव है कि नि आपको प्रिरिक किया है आपको लगा करें बहुत डालना बहुत जावजी था अब आज है अब आज है जालावार बारा लोकसभाज शेत्र में और यहां से हम ने जानकारी लिया जिन्बर घूम करके कि क्या-क्या वोट के परसंटेज रहे और क्या-क्या यहां के लोगों की समस्या है थी जिनको ने बताया भी कई तरीके से होनीकों को निकाई के पहले और पहरों के पहले बो डालने के लिए आई कहीं विक्लागों को ने भी बुजरुगों कुने भी बूदाले और कि समस्या हैं बदीमर नहीं करें इसका偉ं और पर विदान लोगशाव शेत्र है यह मुक्रgery मंत्र मंत्र यह संद्राजे सिंद्या के पुत्र दुशन सिंग चार बार से सांसद हैं और पांची बार चुनाव लड़ रहें वहीं कॉंग्रेस से प्रत्यक्षी है वह प्रमोच जेन भाया जो पूर्व मंत्री रहे हैं उनकी पत्नियू उर्मिला जेन भाया था वह भी दूसरी बार चार जून है उसको ही पता चलेगा इस बार वैसे यहां पर रायस्थान की चुनाव हुए है यह दो चरणों में पहले चरण में तो थी वोटिंग परसंटेज काफी कम थी और इस बार यहां की जो वोटिंग परसंटेज है वो 65% के लगबग 5 बजे की अपडेट आई थी उस करता है. करता है.